हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? और आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज मैं जो समर्स में फ्लावर लगाते हैं, उनके सीड्स कैसे लगाते हैं और उनकी जो अपडेट है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी इस वीडियो में। और मैं पहली बार सीड से ग्रो करने जा रही हूँ, क्योंकि अभी हमने नया नया ही अपना गार्डन बनाया है तो हम उसमें प्लांट्स ही लेके आए थे फ्लावर्स के। फ़र्स्ट टाइम हम सीड से ग्रो करने जा रहे हैं। और ये नर्सरी वाले भैया ने बताया था कि बहुत ही अच्छे से सारे जितने भी सीड्स हैं इसमें सब निकल आएँगे आपके। और ये देखिए सनफ्लावर है, सन गोल्ड, और ये ड्राफ्ट वैरायटी है इसकी। और अब देखते हैं कि सारे सीड्स हमारे निकलते हैं कि नहीं। और ये पोर्टुलाका का है डबल मिक्स। और तो जो हम सीड्स लगाते हैं वो दो तरीके से लगाते हैं, तो वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे कि कैसे लगाना है इनको। और आज हवा बहुत तेज़ चल रही है तो और इनमें सीड्स तो गिनती के रहते हैं और सारे उड़े जा रहे हैं। और ये जीनिया का है डहलिया फ्लावर, और ये एलिगेंस जीनिया रेड कलर का। अब जब ये हमारे प्लांट निकल आएँगे और इनमें फ्लावरिंग होगी तभी हमको पता चलेगा कि कैसा हम लोगों को मिला है। ये अच्छे हैं, सारे निकलेंगे भी कि नहीं निकलेंगे, तो ये हम सब आपके साथ शेयर करेंगे, अपडेट करते रहेंगे आपको। सो फ्रेंड्स, मैंने इस मिट्टी में जो सॉइल मिक्सचर है उसमें गार्डन सॉइल है, कोकोपीट भी है थोड़ा सा, और वर्मी कंपोस्ट भी है, और थोड़ी सी सैंड भी मैंने मिक्स की हुई है। और ये देखिए इसके तो सीड्स थोड़े से बड़े हैं। और देखिए मैंने पहले इसमें टब में पानी मिला लिया है और अब मैं इसमें सीड्स डालूँगी, क्योंकि कभी-कभी होता है कि जब हम सीड्स लगा देते हैं और फिर उसमें पानी डालते हैं तो हमारे सीड्स बह के एक जगह ही आ जाते हैं या फिर वो मिट्टी में नीचे चले जाते हैं, जिससे कि वो निकल नहीं, निकलते नहीं और हम लोगों को लगता है कि सीड्स ही ख़राब थे। सो इसके लिए जो मैंने पहला तरीका अपनाया है, तो जो हमारी मिट्टी है उसको मैंने पहले ही गीला कर लिया है और फिर वो डाले हैं सीड्स। और ये फिफ्टी रुपीज़ इनकी एमआरपी है।
और इसमें तरीका भी दिया हुआ था कि कैसे आप लगाएँ सीड्स को। और इनको धूप में ही रखना भी है। और इसको गीले कपड़े से इन्होंने ढक दिया है, पर मैं गीले कपड़े से नहीं ढकूँगी। और ये दूसरा सीट एक्चुअली टब हमारा बड़ा है तो इसमें दो फ्लावर्स के सीड्स आ जाएँगे। तो इस तरह से अब दूसरा भी लगाना है। और फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और हाँ कमेंट्स भी करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि जो भी नोटिफिकेशन हो मेरे वीडियो जब आते हैं तो वो आप तक पहुँच जाएँ और आप हमारा चैनल देखिए और लाइक भी करें और कुछ कमेंट्स हो तो वो भी दें। और इस तरह से बस अब हम मिट्टी को थोड़ा सा हल्का हल्का ऊपर ऐसे डाल देंगे। और ये मैंने जो टब था खाली किया हुआ था तो उसमें थोड़े से पालक की रूट्स रह गई थी, उसमें मैंने पालक लगाई हुई थी पहले। और बस इस तरह से इसको कवर कर देंगे। ज़्यादा मिट्टी नहीं डालेंगे इस पर बस हल्की सी एक लेयर डाल देंगे और फिर इसको पेपर से ढक देंगे। इसके दो फ़ायदे होंगे कि एक तो जो बर्ड्स आपके यहाँ आती होंगी, वो सीड्स नहीं खाएँगी, क्योंकि मेरे यहाँ हम पहले भी एक बार लगाए थे सीड्स तो जो बर्ड्स थी और मेरे यहाँ पिकॉक वगैरह भी आते हैं तो वो सारे सीड्स खा गए थे तो नहीं निकले थे। तो इसीलिए और दूसरा जब आप इसमें पानी डालेंगे तो आपके सीड्स एक जगह नहीं होंगे। तो पेपर डालने के दो फ़ायदे हैं। तो इस तरह से मैंने इसको अब ढक दिया और दूसरा तरीका भी हम आपको दिखाते हैं कि कैसे आप सीड्स लगा सकते हैं। और ये पोर्टुलाका के सीड्स हैं, बहुत ही छोटे छोटे से थे ये। और इसमें भी मैंने दो तरह के प्लांट लगाए हैं। एक टब में दो, आप दो पैकेट सीड्स लगा सकते हैं अलग अलग क्योंकि जो पैकेट है इसमें सीड्स बहुत कम है।
और फ्रेंड्स, मैं आपको डेली तो वीडियो नहीं शेयर कर पा रही हूँ आपके साथ, और ना ही आपको अपने गार्डन का अपडेट भी दिखा पाती हूँ, क्योंकि मेरे पास थोड़ा समय की कमी है और गार्डन भी हमारा नया है। डे, डेली आपको अगर वही रिपोर्टिंग और ये सब दिखाऊँगी तो आप लोग भी बोर हो जाएंगे। सो इसके लिए जो नई चीज़ करते हैं हम बस वही आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और इसके सीड्स बहुत बड़े हैं, ये सनफ्लावर के थे और इसको मैंने थोड़ा सा दूर दूर लगाया हुआ है। और अब मैं इस पे मिट्टी की एक लेयर हल्की सी लगा के फिर उसमें पानी दूंगी। और इसमें भी तरीका दिया हुआ है। तो और इस तरह से खोल के इसको अब देखते हैं फ्रेंड्स हमारी मेहनत कितनी रंग लाती है, ये निकलेंगे भी कि नहीं। बस देखिए, बस हल्की सी ऐसे लेयर उसकी कर देंगे। और ये गर्मियों में ही फ्लावर्स निकलते हैं। और मैंने यूट्यूब पे देखा था कि अगर ये एक बार आप लगा लेते हैं तो इसके फ्लावर्स से जो सीड्स बनते हैं वो जहाँ पे भी गिरते हैं तो प्लांट्स फिर अपने आप ही तैयार हो जाते हैं। और देखिए मैंने अब इसको पेपर से ढक के फिर इसमें पानी दिया है, इससे कि आपके सीड्स डिस्टर्ब नहीं होंगे, जो जहाँ पे होंगे वो वहीं पे ही रहेंगे। और इनको सीड्स को पानी भी मिल जाएगा हमारे और चिड़िया भी नहीं खाएँगी हमारे सीड्स जो लगे हुए हैं टब में। और इस तरह से मैं लगा दिए। और इसको भी मैं पेपर से ढक के ही उसके बाद पानी दूँगी इसमें। और एक तरीका और है, होता है, जब आप सीड्स लगाते हैं तो आप सीड्स में थोड़ा सा मिट्टी को मिक्स करके भी आप डाल सकते हैं। जैसे कि पालक वगैरह के सीड्स हम जब लगाते हैं तो उसी तरह से लगाते हैं। और देखिए, ये सारे सीड्स जर्मिनेट हो गए हैं और एक दो जो नहीं हुए हैं वो भी हो जाएँगे एक दो दिन में। ये हमारे पाँचवें दिन का रिज़ल्ट है।